यूपई शिक्षक भरती मामले में सुन्वाई है जो सुप्रिम कॉछ नौए वाद लगा दी ती जिसमें शिक्षिकों की भर्ती लिस्ट को रग्द कर दिया गया था आईकोट ने राज्जु सरकार को आरक्षर डियावो का पालन करते हुए तीन महिने में नई लिस्ट बनाने का आदेश दिया था सुप्रिम कोट ने आदेश पर उक लगाते हुए कहा था ताकि वो मामले से जुड़े कानूनी सवालों पर विचार कर आने इश दिगा उननतर हजा शिक्षक भर्ती मामले में आज जो सुनवाई है बड़ा दिन है सुप्रिम कोट पर सभी की निगाहे ठीकी हुई है देखना होगा क्या कुछ होता है क्योंकि फैसले की घड़ी आ गई है उननतर हजार शिक्षक भर्ती मामले में आज सुनवाई होनी है बड़ा दिन ना पसमझ चकते हैं उत्तर पदेश शिक्षक भर्ती केस में आज यरिंग होनी है सुप्रिम कोट में आज इसे लेकर सुनवाई होनी है और ज्याद इंफोर्मेशन के लिए हमारे साथ हमारे सयूगी जो चुके हैं नीरज मिश्चा उनकारू कर लेते हैं नीरज क्या कुछ जानकारी जो बिल्कुल देखिए आज इननतर हजार शिक्षक भर्ती मामले में आज बड़ा दिन है आज इनकी सुनवाई होनी है पिछले काफित सालों ते करीब से सालों ते जो सिक्षक भर्ती परिच्षा के द्यारती है वो अरक्षक जो उनके साथ कहा गया कि घुकला होता है इस पूरे मामले में वो लगातार फंगर्स कर रहे थे और फिर हाइकोर्ट उन्हें रहा दिली थी, हाइकोर्ट में माना था कि आरक्षा डीमों का फालत नहीं हुआ, जहादा जो भर्षी थी उस पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन अब सुत्रिम पोर्ट में उसके बाद जहादा कि पूरी भर्षी प्रक्षा की एक और फिर्ट पर जाद हो और देखें, क्योंकि इसके पहले से भर्षी होते हैं, जहादा कई लोग बेरुकार भी हो जाएंगे, तो अब इस लिए आज हैं दीने देक्शिय होगा कि सुप्रिम कोर्ट की का आज क्या पसला आता है ठाक कुछ उप रहे हैं कोरे कहीं मच जाएगा कुछ उप एले कुछा भी हो। कुछ झाज पसला हैं एक पसला है क्ग क्पस्टा